Hello friends, good morning, welcome to one day exam target. आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel one day exam target पर। फ्रेंड्स, आप सभी की मॉर्निंग छः बजे वाली करंट अफेयर की क्लास स्टार्ट हो चुकी है, तो आप लोग जल्दी से आइए क्लास को ज्वाइन कीजिए और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। फ्रेंड्स, आप सभी को बता दें आप सभी की क्लासेस टाइम पर होंगी। मॉर्निंग छः बजे की क्लास छः बजे ही होगी और दोपहर की तीन बजे वाली तीन बजे ही होगी और शाम की क्लास का बस नेटवर्क के इशू की वजह से कुछ क्लियर नहीं रहता है, तो इसमें थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ आप लोगों को करना पड़ेगा। बाकी दो क्लासेस एकदम से अपने टाइम पर होंगी, छः बजे और तीन बजे की क्लासेस, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। क्वेश्चन है, हाल ही में हर घर जल वाला देश का पहला राज्य कौन बना? उत्तराखंड, केरल, गोवा या बिहार? ऑप्शन सी सही हो जाता है, गोवा। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा उपलब्ध कराया गया आंकड़ा जो है उसके अनुसार गोवा देश का पहला हर घर जल वाला राज्य बन गया है, जहां हर ग्रामीण घर में नल का कनेक्शन पहुंचाया जा चुका है। और आपको बता दें यहाँ पर जो डाटा है, राज्य ने राज्य के सभी एक सौ इक्यानवे ग्राम पंचायतों में दो लाख तीस हजार ग्रामीण परिवारों को नल का कनेक्शन प्रदान किया है, ठीक है। चलिए, और यहाँ पर आपको बता देते हैं, अगर गोवा मतलब पूरे गोवा के, उत्तरी गोवा के एक लाख पैंसठ हज़ार, एक लाख पैंसठ हज़ार ग्रामीण परिवारों को और दक्षिण गोवा के अट्ठानवे हज़ार ग्रामीण परिवारों को पूरी तरह से नल कनेक्शन के माध्यम से एक पाइप मतलब आपूर्ति कर दी गई है, ठीक है। गोवा की उपलब्धि अन्य राज्यों के लिए एक एग्जाम्पल है कि किस प्रकार विशेष रूप से कोविड महामारी के समय में प्रत्येक ग्रामीण घर तक नल कनेक्शन पहुंचाया गया है। तो ये एक, एक आप समझ सकते हैं कि एग्जाम्पल के तौर पर आप इसे यूज कर सकते हैं कि गोवा ने बहुत अच्छा काम किया है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं गोवा के बारे में। गोवा की राजधानी क्या है? पणजी है। गोवा के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी हैं और गोवा के मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत है। प्रमोद सावंत है। आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है हाल ही में एक दिन के लिए फिनलैंड के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, एवा मोर्टो। बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है कि फिनलैंड के प्रधानमंत्री एक दिन के लिए किसे बनाया गया? ऑप्शन आपका बी सही हो जाता है, एवा मोर्टो। क्यों इन्हें बनाया गया, किस अवसर पर बनाया गया? तो आपका उत्तर होगा संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, यानी कि 11 अक्टूबर 2020 के अवसर पर 16 वर्षीय 16 साल की एवा मुर्टो ने लैंगिक समानता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए एक दिन के लिए फिनलैंड के प्रधानमंत्री का पद संभाला।
और ये गर्ल्स टेक ओवर, गर्ल्स लिख देते हैं, girls take over, girls take over कार्यक्रम के भाग के रूप में ये किया गया था। और आपको बता दें एवा मोल्टो कहाँ की रहने वाली हैं, ये तो आप जान ही गए कि फिनलैंड की। तो ये फिनलैंड का एक छोटा सा गांव है वैकसी, यहाँ की रहने वाली हैं ये। और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लीजिए फिनलैंड के बारे में। फिनलैंड के प्रधानमंत्री कौन है? सना मारिन है, सना मारिन। और राजधानी क्या है? हेलसिंकी है। और मुद्रा क्या है? यूरो है। इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट जानते रहिए, बस इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वृक्ष प्रत्यारोपण पॉलिसी को किस राज्य सरकार ने मंजूरी दी? ऑप्शन हमारा ए यहाँ पर सही हो जाता है, दिल्ली सरकार ने। तो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। इन्होंने दिल्ली को स्वच्छ और हरित बनाने के लिए, पेड़ों को संरक्षित रखने के लिए भारत की अपनी तरह की पहली पॉलिसी है जिसका नाम है वृक्ष प्रत्यारोपण पॉलिसी। इंग्लिश में आप कहेंगे ट्री ट्रांसप्लांटेशन, ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी, ठीक है। ट्री ट्रांस ट्रा, ट्री ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी है ये, वृक्ष प्रत्यारोपण पॉलिसी, इसे दिल्ली सरकार ने मंजूरी दी है। तो ट्री ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी में क्या होगा? तो इस पॉलिसी के अंतर्गत जिन पेड़ों को अभी तक किसी निर्माण अथवा किसी अन्य परियोजना के कारण काटना पड़ता है, अब उन्हें काटा नहीं जाएगा, बल्कि उन्हें उखाड़ कर कहीं और प्रत्यारोपित किया जाएगा। ट्रांसप्लांटेशन का मतलब होता है प्रत्यारोपित करना। जैसे किसी अंग का अगर ट्रांसप्लांटेशन करना हुआ तो यहाँ से निकाल करके उस अंग में उसे फिट कर दिया जाता है, तो ये होता है ट्रांसप्लांटेशन। बात समझ में आ रही? प्रत्यारोपित कर दिया जाता है। तो ऐसे ही यहाँ से पेड़ को उखाड़ करके निकाल करके किसी और जगह पर वो लगा दिया जाएगा, ये नहीं कि काट करके उसे फेंक दिया जाएगा। और वैसे भी वृक्ष की इतनी महत्ता है, पेड़ पौधे नेचर की आप करीब रहेंगे ना, मन बहुत शांत होगा। वैसे भी दुनिया की भाग दौड़ और लोगों के जितना भी आप लोगों के कांटेक्ट में जाएंगे आपको निगेटिविटी ही मिलेगी आज के ज़माने में, जहाँ तक मुझे समझ आता है। लेकिन आप नेचर के करीब जाएंगे, खुद के करीब जाएंगे तो आपको बहुत शांति मिलेगी, बहुत अच्छा लगेगा, बहुत ही सुकून मिलेगा। तो नेचर के करीब जाइए, पेड़ लगाइए, पेड़ पौधों की देखभाल करिए, उन्हें बड़ा होते देखिए, उनकी एक एक कलियों को निकलते हुए देखिए, एक एक पत्ती निकलते हुए देखिए, कलियों को खिलते हुए देखिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आप लोग भी पेड़ पौधों से प्यार करिए, उनके करीब रहिए, वृक्षारोपण कीजिए, ठीक है। चलिए और पॉलिसी में बहुत सारी विशेषताएं हैं, तो जिनमें आपको बता देते हैं कुछ कुछ इम्पोर्टेंट जो फैक्ट हैं, इसलिए क्योंकि देखिए किसी भी सरकार की कोई पॉलिसी होती, कोई परियोजना होती तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इनकी पॉलिसी में पहला पॉइंट है, किसी भी निर्माण जो विकास कार्य हो रहा होगा तो उसके लिए गिराए जाने वाले पेड़ों की कुल संख्या का कम से कम 80% अन्य स्थान पर प्रत्यारोपित किया जाना चाहिए। इसके अलावा प्रत्यारोपण एजेंसी को ये सुनिश्चित करना होगा कि 80% प्रत्यारोपित पेड़ जीवित रहें, क्योंकि इन शर्तों को पूरा करने के बाद ही भुगतान किया जाएगा। बहुत ही बढ़िया सी पॉलिसी है और शर्त भी है। इसके अतिरिक्त प्रत्येक पेड़ के लिए 10 पौधों का वृक्षारोपण किया जाना चालू रहेगा, जैसा कि वर्तमान में किया जा रहा है। ठीक है, हालांकि ये पॉलिसी 10 या उससे कम पेड़ों को गिराने पर लागू नहीं होगी। आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर। उससे पहले ये एक इम्पोर्टेंट फैक्ट थोड़ा सा जान लेते हैं कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं, दिल्ली के राज्यपाल कौन है? अनिल बैजल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे हम। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस कब मनाया गया? International day for disaster reduction, international day for disaster reduction ये कब मनाया गया? लिख देते हैं इंटरनेशनल डे, आप इतना जान ही रहे हैं, फॉर डिजास्टर, डिजास्टर रिडक्शन। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस ऑप्शन आपका ए सही हो जाता है, 13 अक्टूबर। हर साल संयुक्त राष्ट्र द्वारा international day, day for disaster reduction यानी कि अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे उद्देश्य क्या होता है? तो इसके पीछे उद्देश्य होता है कि जोखिम जागरूकता और आपदा में कमी को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है कि आपदा में कमी हो, जोखिम के प्रति आप जागरूक रहें कि किस तरीके का जोखिम कहाँ पर आ सकता है, और साथ ही साथ इसे दुनिया भर के लोग और समुदाय आपदाओं के अपने जोखिम को किस प्रकार कम कर रहे हैं और कैसे अपने सामने आने वाले खतरों के बारे में जागरूकता बढ़ाने वाले जो तरीके हैं उनके सबको बताया जाए, उनको चिन्हित किया जाए, सभी तक ये जानकारी पहुंचाई जाए, आपस में शेयर किया जाए। ठीक है, चलिए आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए है। क्वेश्चन है, हाल ही में पीएम मोदी ने किसके सम्मान में सौ रुपए का विशेष स्मारक सिक्का जारी किया? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, विजया राजे सिंधिया के सम्मान में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक वर्चुअल समारोह में ये जो सत्तारूढ़ भाजपा के संस्थापक सदस्यों में शामिल थी, जिनका नाम है राजमाता विजया राजे सिंधिया, इनकी जन्म शताब्दी को चिन्हित करने के लिए सौ रुपए का विशेष स्मारक सिक्का जारी किया है।
और आपको बता दें, इस विशेष सिक्के का वित्त मंत्रालय द्वारा खनन किया गया है। विजयाराजे सिंधिया, जिन्होंने अपनी, अपना जीवन गरीब लोगों को समर्पित किया, ये ग्वालियर की राजमाता के रूप में भी जानी जाती हैं। ग्वालियर की राजमाता के नाम से ये जानी जाती हैं। ठीक है, चलिए आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, हाल ही में भारत को ऑक्सफैम इंटरनेशनल द्वारा जारी सीआरआई इंडेक्स में कौन सा स्थान मिला? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन सी, एक सौ उनतीसवां स्थान मिला। तो भारत को वर्ष 2020 के CRI commitment to reducing inequality index यानी कि असमानता घटाने की प्रतिबद्धता सूचकांक में भारत को एक सौ उनतीसवां स्थान मिला है। पूरे कितने देश इसमें शामिल किए गए थे? तो एक सौ अट्ठावन देशों में से इसे एक सौ उनतीसवां स्थान मिला है। Commitment to reducing inequality index यानी कि असमानता घटाने की प्रतिबद्धता सूची, यहाँ पर असमानता कितनी घटी है, तो कितना नीचे स्थान पर है ये भारत अपना असमानता के मामले में, समानता यहाँ पर कितनी कितनी है। ऐसे ही लोग बहुत ज्ञान की बातें करते हैं, बहुत ही एजुकेटेड दिखाते हैं, लेकिन समानता असमानता बहुत ही जल्द पता चल जाती है। तो यहाँ पर समानता असमानता बहुत ज़्यादा है। ठीक है, चलिए आपको बता दें, ये जो सूचकांक है इसका तीसरा संस्करण है ये, जो कोविड नाइन्टीन के समय में असमानता से निपटने पर केंद्रित है। वर्ष 2020 के सीआरआई सूचकांक में शीर्ष स्थान पर कौन है, ये जानना जरूरी है। शीर्ष स्थान पर कौन है? तो शीर्ष स्थान पर है नॉर्वे, ठीक। और सबसे लास्ट स्थान पर है यानी कि एक सौ अट्ठावन अट्ठावन वाले स्थान पर कौन है? तो ये है दक्षिण सूडान। कौन है? दक्षिण सूडान। ये एक सौ अट्ठावन वाली जगह नहीं छोड़ा, कहा कि भाई हम तो ऊपर तो गया नहीं, लेकिन हम बीच में भी नहीं जाएंगे, सबसे नीचे ही रहेंगे। बढ़िया, इसने अपना जगह बना के रखा है। ये सबसे कम रैंकिंग वाला देश है। और आपको बता दें, सूचकांक के अनुसार भारत महामारी के दौरान असमानता से निपटने में दुनिया के सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले देशों में शामिल है। और आपको बता दें, भारत का स्वास्थ्य बजट दुनिया का चौथा सबसे कम बजट है और केवल आधी आबादी की जरूरी बुनियादी सेव स्वास्थ्य सेवाओं तक इसकी पहुंच है। तो स्वास्थ्य सेवाओं पर भारत सरकार कितना खर्चा करती है आप समझ सकते हैं। इसके बजट में स्वास्थ्य पर बहुत ही कम, आपको मैंने बताया ना कि ये जो इस भारत का स्वास्थ्य बजट है दुनिया का चौथा सबसे कम बजट है। क्लियर है? चलिए आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा इंडेक्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट है, हाल ही में L T C cash voucher scheme की घोषणा किसने की? L T C तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कंज्यूमर खर्च बढ़ाने के उद्देश्य से सरकारी कर्मचारियों के लिए अवकाश यात्रा रियायत एलटीसी कैश वाउचर स्कीम और स्पेशल फेस्टिवल एडवांस योजना की घोषणा की है। ठीक है, तो इन्होंने उपभोक्ता खर्च के तहत दो प्रस्तावों की घोषणा की है। पहला है एलटीसी कैश वाउचर योजना और दूसरा है स्पेशल फेस्टिवल एडवांस योजना। और आपको बता दें अवकाश यात्रा रियायत कैश वाउचर स्कीम क्या है। इसमें देखिए केंद्र सरकार के कर्मचारियों को चार साल के ब्लॉक में अवकाश यात्रा रियायत मिलती है। इसमें से एक उनकी पसंद की जगह और एक उनके मूल शहर या दोनों उनके मूल शहर के लिए होती है। और इसके तहत वेतन और पात्रता के तहत हवाई और रेल किराया दिया जाता है। इसके अलावा दस दिनों के वेतन पर छुट्टी यानी कि वेतन और महंगाई भत्ता दोनों का भुगतान किया जाता है। तो कहने का मतलब आपको ये बता दें कि सरकार के द्वारा कुछ स्कीम दी जाती है कि चलिए कुछ घूमने की जगह दी जाती है जिसमें कि सुविधाएं सरकार के द्वारा फ्री होती हैं। ठीक है, तो हालांकि वर्तमान में चल रहे कोविड नाइन्टीन के कारण 2018 से 21 वर्ष ब्लॉक में कर्मचारी एलटीसी का लाभ नहीं उठा पाएंगे। तो इसके दौरान क्या किया जाएगा, एलटीसी के बदले कर्मचारियों को नगद भुगतान दिया जाएगा। तो ये इनकी योजनाएं होती हैं, स्कीम होती हैं। इसमें थोड़ा सा बताना आपको ज़रूरी था कि क्या-क्या हो रहा है। ठीक है,
हमारा अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, हाल ही में सत्रहवें एनबीए चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? तो विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है option B, Los Angeles Lakers ने। लॉस एंजल्स लेकर ने मियामी हीट को हरा करके national basketball association NBA NBA का खिताब अपने नाम कर लिया है। ठीक है, और ये लॉस एंजल्स लेकर्स की सत्रहवीं नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन चैंपियनशिप की जीत है। यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप ध्यान से सुनिएगा। लेकर्स के यानी कि जो लॉस एंजल्स लेकर्स के लेब्रोन, लेब्रोन जेम्स, लेब्रोन जेम्स को उनके करियर में चौथी बार एनबीए यानी कि नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन का फाइनल मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का खिताब दिया गया लेब्रोन जेम्स को, ध्यान रखिएगा। तो इसके साथ ही वो तीन अलग फ्रेंचाइजी में नाम होने वाले इतिहास में पहले ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं जिनका नाम फाइनल एमवीपी में जोड़ा गया, यानी कि फाइनल मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर में जोड़ा गया इनका नाम लेब्रोन जेम्स का। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम के लिए। फिर कुछ इंपॉर्टेंट और फैक्ट आप जानिए एनबीए के बारे में। नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन चैंपियनशिप ये स्थापित कब हुआ? 6 जून उन्नीस को। कहाँ पर? संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क में। क्लियर है? चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन, तो सभी स्टूडेंट एक बार जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक करेंगे। नए स्टूडेंट जितने भी जुड़ चुके हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, जिससे कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप सभी तक नोटिफिकेशन जरूर पहुंचे। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के पर्यावरण मंत्री सी एम चेंग का निधन हुआ? ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाता है, नागालैंड। ये नागालैंड के पर्यावरण मंत्री हैं सी एम चेंग। इनका अभी इस पैंडमिक पैंडमिक की वजह से, कोविड की वजह से निधन हो गया। ये एक सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी और पूर्व लोकसभा सांसद थे। और अब क्वेश्चन है, हाल ही में एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने किस राज्य में जल आपूर्ति के लिए 300 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है डी, राजस्थान। तो भारत और एशियाई विकास बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने राजस्थान में जल आपूर्ति के लिए 300 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इस परियोजना का उद्देश्य क्या है? इस परियोजना का उद्देश्य है कि जो परियोजना में लक्षित शहर है, यानी कि जिस शहर में लक्ष्य रखा गया है कि यहाँ यहाँ पर ये काम होगा, तो क्या काम? बेहतर गुणवत्ता वाले और अधिक टिकाऊ जल आपूर्ति और स्वच्छता संबंधी सेवाएं प्रदान करना है। तो यानी कि 300 मिलियन डॉलर का जो ऋण समझौता हुआ ये कहाँ पर खर्च होगा? गुजरात राज्य में अच्छे तरीके से बेहतर गुणवत्ता वाला और अधिक टिकाऊ जल आपूर्ति हो और स्वच्छता रहे, तो ये सारी सेवाएं प्रदान करने के लिए यहाँ पर समझौता हुआ। ठीक है, तो इस ऋण समझौते के हस्ताक्षर होने के बाद गरीब और कमजोर वर्ग के लोग लोगों समेत इन कस्बों में जीवन की गुणवत्ता में सुधार होगा, जो भी लोग उस कस्बे में रहेंगे जहाँ पर लक्ष्य रखा गया है। क्लियर है? चलिए यहाँ पर देखिए बहुत ही ज़्यादा फैक्ट इसमें है, लेकिन आपको हम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट फैक्ट इससे रिलेटेड बताते हैं। इस परियोजना के माध्यम से 2027 तक कम से कम आठ परियोजना वाले शहरों में पानी की आपूर्ति व्यवस्था में सुधार होने वाला है, जिसमें पाँच लाख सत्तर हजार से अधिक लोग इससे लाभान्वित होंगे। ठीक है, सिटी वाइज अगर हम देखते हैं तो कम से कम सात लाख बीस हजार लोग लाभान्वित होंगे। और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हम बता देते हैं। यहाँ पर देखिए राजस्थान, राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और राज्यपाल कौन है आपको हम बताते हैं कई बार, कलराज मिश्र हैं। और यहाँ पर बात करेंगे एडीबी की, एशियाई विकास बैंक की, इसके अध्यक्ष कौन है? तो मात्सुगु मात्सुगु अस्कावा। और एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? मांडलुंग, फिलीपींस में। फिलीपींस के मांडलुंग में लिख देते हैं मांडलुंग। और एशियाई विकास बैंक की स्थापना कब हुई? 19 दिसंबर 19 दिसंबर उन्नीस को हुई। ठीक, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट। कर लेते हैं एक बार जल्दी से सुपरफास्ट रिवीजन। क्वेश्चन है, हाल ही में सत्रहवीं एनबीए चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? तो ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाता है, लॉस एंजल्स लेकर्स ने किसे हरा करके? मियामी हीट को हरा करके। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य के पर्यावरण मंत्री सी एम चेंग का निधन हुआ? तो विकल्प यहाँ पर सी सही हो जाता है, नागालैंड के ये पर्यावरण मंत्री थे। अगला है, हाल ही में एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने किस राज्य में जल आपूर्ति के लिए 300 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी? तो ऑप्शन यहाँ पर डी सही हो जाता है, राजस्थान। नेक्स्ट है, हाल ही में LTC LTC cash voucher scheme की घोषणा किसने की? ऑप्शन डी सही हो जाता है, निर्मला सीतारमण ने। कल का क्वेश्चन है ये एक, हाल ही में जगन्नाथ विद्या कनुका योजना का शुभारंभ किस राज्य में किया गया? ऑप्शन यहाँ पर हमारा ए सही हो जाता है, आंध्र प्रदेश में। अगला है, हाल ही में घर हर घर जल वाला देश का पहला राज्य कौन बना? ऑप्शन सी सही हो जाता है, गोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एक दिन के लिए फिनलैंड की प्रधानमंत्री कौन बनी है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, एवा मोल्टो बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वृक्ष प्रत्यारोपण पॉलिसी को किस राज्य सरकार ने मंजूरी दी? ऑप्शन ए सही होता है, दिल्ली सरकार ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस कब मनाया गया? तो विकल्प ए सही हो जाता है, तेरह अक्टूबर को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने किसके सम्मान में सौ रुपए का विशेष स्मारक सिक्का जारी किया? ऑप्शन सी सही हो जाता है, विजया राजे सिंधिया के सम्मान में। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत को ऑक्सफैम इंटरनेशनल द्वारा जारी सीआरआई इंडेक्स में कौन सा स्थान मिला है? ऑप्शन सी सही हो जाता है, एक सौ उनतीसवां स्थान। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट। चलेंगे कल के क्वेश्चन की तरफ, जिसका हम करेंगे सुपरफास्ट रिवीजन। कल का क्वेश्चन स्टार्ट होता है, क्वेश्चन है, हाल ही में ईफेल ग्रैंड प्रिक्स 2020 किसने जीती? तो विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन ए लुइस हैमिल्टन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे, अगला क्वेश्चन, हाल ही में वर्ल्ड अर्थराइटिस डे कब मनाया गया? वर्ल्ड अर्थराइटिस डे, ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी सही हो जाता है, 12 अक्टूबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस ऑप्शन ए सही हो जाता है, 11 अक्टूबर को। अगला क्वेश्चन है, और इस साल के international day of the girl child 2020 की थीम है my voice our equal future. ठीक है, मेरी आवाज़ हमारा समान भविष्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में आर्थिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार 2020 किसे मिला है?
ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन ए, जिसमें ए और सी दोनों हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय ब्रांड ट्रांसफॉर्म ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो ऑप्शन ए सही हो जाता है चेतन आनंद। नेक्स्ट है, हाल ही में स्वामित्व योजना के तहत किसने संपत्ति कार्ड के वितरण कार्यक्रम का शुभारंभ किया? ऑप्शन यहाँ पर हमारा नरेंद्र मोदी का सही हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन है, हाल ही में किस सरकार ने जगन्नाथ विद्या कनुका योजना का शुभारंभ किया? तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही हो जाता है, आंध्र प्रदेश ने। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस तरीके से आज के और कल के क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट, जिनका हम लोगों ने सुपरफास्ट रिवीजन भी कर लिया। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मॉर्निंग छः बजे और तीन बजे की क्लास ज़रूर ज्वाइन कीजिए। बहुत ही मेहनत से तीन बजे की क्लास बनाई जाती है। बिल्कुल भी वहाँ पर क्वेश्चन का स्टैंडर्ड ऐसा होता है कि आपको नॉर्मली नहीं मिलेगा। जब बहुत मेहनत करेंगे, बहुत ही ज़्यादा तैयारी करेंगे, तब आपको देखने को मिलेगा। नहीं तो हम नॉर्मल क्वेश्चन भी करवा सकते थे कि कहाँ पर ये होता है कि ये होता है, मतलब बहुत ही सिंपल सिंपल से जीके के क्वेश्चन आपको इंटरेस्टिंग तो लगेंगे, लेकिन वो एग्जाम में कभी नहीं पूछे जाते। कोई भी पेपर आप उठा करके देख लीजिए, कहीं पर भी नहीं पूछा जाता, कभी भी नहीं पूछा जाता। तो क्वेश्चन के स्टैंडर्ड एग्जाम अब टफ हो रहा है, क्वेश्चन के स्टैंडर्ड हाई आता है। और मेनली एनसीईआरटी और एससीईआरटी आप अगर सारा पढ़ डाल रहे हैं तो आपको अलग से जीके जीएस पढ़ने की ज़रूरत ज़रूरत ही नहीं है। आप लोग इतने छोटे नहीं है कि कोई बहका सकता है या फिर मैं बहका रही हूँ, आप लोग खुद समझदार हैं। एनसीईआरटी और एससीईआरटी ही सबसे बेटर ऑप्शन होता है। बस आप पढ़ने से हटते हैं, आप सोचते हैं कि हमें कोई मतलब बना करके कुछ घुट्टी टाइप में दे दे या फिर जल्दी से दे दे वो हो जाएगा। तो इतनी बड़ी आप पोस्ट लेने जा रहे हैं, इतने एग्ज़ाम हो रहे हैं उसमें, इतनी लेवल, इतना लेवल हार्ड है, तो एक वीडियो में, दो वीडियो में पचास क्वेश्चन करने से, सौ क्वेश्चन करने से आपका हो जाएगा? कभी नहीं होगा। इस चीज़ को आप जितनी जल्दी समझ जाएं उतनी ही आसानी होगी। फिर भी फ़िलहाल, फिर भी उसके बाद भी जो आपका मन करे वो करिए, आप फ्री हैं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको थोड़ा सा अलर्ट करना ज़रूरी है कि आप अच्छे स्टैंडर्ड की तरफ आइए, अच्छी तैयारी करिए, नहीं तो मेरिट इतनी हाई जा रही है फिर आप हाई तो लास्ट में मचाएंगे। चलिए इसी के साथ ही क्लास को करते हैं कंप्लीट। आ जाते हैं आज के सवाल की तरफ। उससे पहले आज का सवाल है, हाल ही में हर घर जल, हर घर जल वाला देश का पहला राज्य कौन बनाया? उत्तराखंड, केरल, गोवा या बिहार? कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा फटाफट से। और आज की क्लास आपको कैसी लगी हमेशा की तरह फीडबैक जरूर दीजिएगा। इसी के साथ ही मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, सफलता जरूर मिलेगी। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care. Thank you so much, love you all, bye and take care, जय हिंद।